नमस्कार, Rani kitchen में स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज बनाते हैं बहुत ही टेस्टी और चटपटा नाश्ता। तो मैं आज बनाने वाली हूँ मटर और लाई का बहुत ही टेस्टी नाश्ता। तो सबसे पहले गैस पर रखें कढ़ाई और इसमें डाल देंगे तेल। यहाँ पे हमने लिया है बारीक कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च। इसको थोड़ी देर हम भून लेंगे तेल में। बहुत ही टेस्टी और चटपटा नाश्ता बनता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हमने लिया है मटर, इसको भी डाल देंगे, फ्रेश ताज़ा मटर है। यहाँ पे हमने लिया है हरी मिर्च, लहसुन, अदरक का पेस्ट हमने तैयार किया है, इसको डाल देना है इसमें। बहुत ही अच्छा चटपटा सा बनेगा ये नाश्ता। तो अगर फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये देखिए हमने मटर को डाल दिया है, मसाला भी डाल दिया है। अच्छी तरह से इसको थोड़ी देर भून लेना है। इसमें डाल देते हैं हल्दी पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार डाल देंगे, धनिया पाउडर डाल देना है इसमें। अब सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब थोड़ी देर मटर को हमें पकाना है जब तक कि मटर अच्छे तरीके से पक ना जाए। तो इसके लिए हम डाल देंगे इसमें थोड़ा सा पानी ताकि मटर कच्चा ना रहे। ताज़ा मटर है फ्रेंड्स, अगर आप बॉयल किया हुआ मटर ले रहे हैं तो पानी का इस्तेमाल नहीं करें। तो ये देखिए चेक कर लेते हैं मटर को। तो ये देखिए अच्छे तरीके से पक गया है। तो इसमें डाल देते हैं लाई। तो लाई को डाल करके हमें मिक्स करना है इसको। बहुत ही टेस्टी और चटपटा नाश्ता बनता है फ्रेंड्स। तो एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। दो मिनट में बन करके तैयार हो जाएगा और बच्चों को तो काफ़ी पसंद आएगा, बड़ों को भी चाय के साथ आप गर्मा गर्म इसको बना करके एंजॉय कर सकते हैं। तो इसको हमें थोड़ा सा भूनना है तीन से चार मिनट, जब तक कि लाई थोड़े से अच्छे से भून ना जाए, क्रिस्पी ना हो जाए, तब तक हमें इसे अच्छे तरीके से भून लेना है। तो दो से तीन मिनट का टाइम लगता है और ये जल्दी से भून करके तैयार हो जाता है, ज़्यादा समय नहीं लगता है। तो ये देखिए हमने इसको चलाते हुए, लगातार चलाते हुए अच्छे तरीके से ये देखिए भून लिया है। काफ़ी आपको कम दिखाई दे रहा होगा क्योंकि जो सारा पानी है इसमें का ख़त्म हो गया है और सूख गया है। तो ये देखिए बहुत ही चटपटा और टेस्टी नाश्ता बना है फ्रेंड्स। तो गैस को बंद कर देते हैं और इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में। ये देखिए कितना सुंदर देखने से ही लग रहा है फ्रेंड्स, काफ़ी टेस्टी। अगर आपने इस तरह से मटर का नाश्ता नहीं बनाया है तो ज़रूर ट्राई करें, आपको काफ़ी पसंद आएगा। तो ये देखिए बन करके बिल्कुल तैयार हो गया है। तो आप भी घर पर इस मटर और लाई की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।